हेलो दोस्तों कैसे वाच्छा उम्मीद करते हैं अच्छ होंगे तो फाइनली दोस्तों आज की वीडियो में आप लोग को बताने वारा हूं आधार केंसिल अगर आपका भी यह स्टेटस सो हो रहा है योर आधार इस कैंसिल अंडर रेगुलेशन 27 2016 यह अगर आपका आधार कार्ड जो है वेरिफाइल करने भी यह अगर सो हो रहा है तो दोस्तों मैं आपको बता दिना चाहता हूं कि आपका आधार कार्ड जो है कैंसिल हो गया दोस्तों इसका सोलिशन कैसे हम कर सकते इस वीडियो में आप आपको पूरा डेटेल से बताऊंगा और क्या कैड़ेक्मेंट लगेगा दोस्तों यह सब चीज बताऊंगा दोस्तों तो अगर हमारी यूटुब चैनल पर पहली बारा है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब और वेल आइकनों को और जरूब करीजे दोस्तों चलिए मैं आप लोगों को बता देता हूं कि जो है आधार कैंसिल हो गया है तो आपका यह कैसे सोलूशन हो गया उसके लिए क्या क्या डिपमेंट आपको देना है दोस्तों ठीक है तो देखिए अगर आपका आधार काट कैंसिल हो गया है तो यह जो आधार काट कैंसिल हुआ है यानि बाद से आपको बायोमेंटिक अब्डेट कराना होता है और उसमें मोबाईल लंबर और एडेस अब्डेट कराना होता है दोस्तों उसके बाद से आपका अधार का जो है एक्टिवेट हो जाता है दोस्तों ठीक है तो आपको घबराना नहीं है अगर आपका ये भी स्टेटेस तो होता है आधार केंसिल हो गया है या आपका अधार कार सस्पेंड हो गया है या आपका अधार का जुह है डी एक्टिएट हो गया तो दोस्तो इस वीडियो में आप लोको पूरा डीटेल से बताने जा रहा हूं अपने लेपटॉप के स्क्रीन पे और वीडियो देख लीजिए और जिसको भी ये प्रॉब्लम आ रहा है और एक दिन के अंदर में कराना है दोस्तो तो आप हमें वार्शेप पे जो है मैसर कर लिजेगा और इस्टेटिस जो है इसकी इसोट लेकर हमारे वार्शेप भी दिजेगा आपको कुछ पैमेंट करना पड़ेगा उसके बास से आप लोग का एक दिन का अंदर में गारेंटी की साथ में आप लोग का काम करातेंगे दोस्तो उसके लिए आपको डिकमेंट जो है मैं इस वीडियो में बता दूँगा आप लोग एंटर वीडियो देख लो तो 100% आपका अधार काट केंसी जो है सलुशन हो जाएगा दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों था क्या आफका भी यह इस्टेटस हो रहा है आधार नमबर हैze बिंड ऑैदर रेकुलेशन वप्टी सेबं अध剛剛 अफटेट रेगुलर 2016 अगर आपका यह इस तेटेश और है या आपका जो है आदार आथार आ रहा है या आपका आधार जो है Suspend का status so हो रहा है तो आपको खबडाना नहीं है दोस्तो आधार cancel का मतलब यह होता है कि जो आपका आधार number है वो cancel हो गया है आप कोई भी जो है आधार का काम नहीं कर सकते हैं क्योंकि UIDI ने आपका आधार card को cancel कर दिया आधार number को ठीक है तो आप इसका solution कैसे कर सकते हैं ये जो है कितने दिन में सही होगा ये सारा detail में आप लोगों को बताऊंगा इस वीडियो में तो वीडियो एन तक देखिएगा क्योंकि आपको जो है ये वीडियो देखने के बाद से आपका 100% guarantee देता हूं कि आधार cancel और आधार suspend और आधार deactivate जो है आधार card आपको स्रिफ एक दिन के अंदर में जो है आपका सही कराके दूंगा दोस्तों तो दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं देखिए आधार cancel ठीक है आधार के तरफ से आपका अधार नंबर जो है cancel कर दिया जाता है तो यह क्यों होता है आपका आधार card Deaf क्यों cancel होता है दोस्तों यह मैं आप लोगों को बता दूँ उसके बात से जो है आपको solution नंबर कुछ भी address या mobile admir नहीं कराते हैं। उसके वज़े से आधार कार्ट जो है और केंसिल हो जाता है या बहुत सारे लोग जो है अपने अधार कार्ट में कुछ अपडेट भी कराते हैं तो उसमें क्या होता है फरजी टेक्मेंट वगारा बार बार लगाके अपडेट करवाते हैं उसके वज़े से अधार केंसिल हो या suspend हो जाता है या deactivate हो जाता है दोस्तों तो चलिए मैं आपनों को बता देता हूं इसका solution क्या है देखिए दोस्तों अगर आपका ये आधार cancel आ रहा है तो आपको घबराना नहीं है दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि अगर आपका ये भी problem हुआ है तो आपके पास क्य जाके डॉक्मेंट होना चाहिए ठीक है मैं आपको पता देता हूं तो देखिए सबसे पहले जाकर आपको क्या गरना है एक बाइमेटिक अप्टेट करवा लेना है जिसमें मोबाइल नंबर लिंक नहीं होना चाहिए दोस्तों ठीक है उसके बाद से जो है आपको अपना धार कार्ड मुझे भेजना है दोस्तों और श्रिप आपका एक दिन के अंदर में मैं आपको जो है कंप्लेन में लगा दूंगा और एक दिन से दो दिन के अंदर में जो है आपका धार कैं तो होता है जैसे मालीजी यह आधार नंबर है ठीक है यह मैं पूरा नहीं दिखा सकता लेकिन कुछ दिखा रहा हूं यह आधार नंबर है जैसे आपका यह आधार है ठीक है आपका यह आधार था और यह कैंसिल हो गया तो जब आपका निव जब आपका अधार काट सही होगा तो ये आधार नमबर आपको नहीं मिलेगा दोस्तों दूसरा आधार नमबर मिलता है ठीक है आपी के जैसे बहुत सारे लोग का आधार जैसे कैंसिल हो जाता है वो ही आधार नमबर जो है UIDI आपका आधार किसी और को दे देती है और किसी और का अधार किसी और को दे देती ह फाय थारर नंबर ठिक है नया अधार कारट नंबर आपको जनरेट होता है यह अपका नहीं होता वो नई मिलते तो क्योंकि यह केंच्टिल हो गया है ठीक है और उसके पास से आपको पर भेजना है और एक बायोमेटिक सिलीब भेजना है ठीक है मैं आप लोग को करा दिया जाओंगा इसका पैमेंट लगेगा पैमेंट कितना लगेगा मैं आपको वाट्षेप नंबर में जो है दे दिया हूँ आप उसके मुझे मैसेज कीजिए अपना ये इसकीन सोट लेके अगर आपका अधार केंसिल है या सस्पेंड है या डियक्टिवेट है कुछ भी हो आप इसकीन सोट लेके भेजिए और उसका मैं आपको रेट बता दूँगा और जेन्मेन दोस्तों जेन्मेन काम होता है हमारे यांपे और आप लोग आँख बन करके जो है आप लोग काम क कर आ सकते दोस्तों ठीक है तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएगा और भी कुछ पूछना हो तो कमेंट करके आप पूश सकते हैं रिपलाइ मिल जाएगा दोस्तों ठीक है मिलते हैं नेक्ट वीडियो में थाइंकिस अफू मच